नमस्कार, सादर वंदन। आज के TEDx के इस पर्टिकुलर सत्र में जिस विषय पर बोलने के लिए मुझे यहाँ आमंत्रित किया गया है, मैं अपात्र हूँ। अपात्र इसलिए हूँ क्योंकि वो विषय विश्वविद्यालयों में होता ही नहीं है। हम प्रकृति को उसकी sustainability से, और वो भी परंपरा के आधार पर, भारतीय ज्ञान परंपरा, ऐसी कोई वस्तु भारतीय पूरे परिप्रेक्ष्य में होती नहीं है, क्योंकि जो लोग इसको जीते हैं वो विश्वविद्यालयों में नहीं होते। वो वहाँ होते हैं जिसे हम गांव कहते हैं, जिसे हम वन कहते हैं, जिसे हम खेत कहते हैं। और हम और आप ना गांव जानते हैं, ना वन जानते हैं, ना खेत जानते हैं। इसलिए जब मैं कहती हूँ कि मैं अपात्र हूँ, तो मैं इसलिए अपात्र हूँ क्योंकि ये ज्ञान पुस्तकों का ज्ञान नहीं है। ये ज्ञान वो ज्ञान है जब हम आसमान में छोटे बच्चे थे और देखते थे तो हमारी दादी पीछे से आके कहती थी, देखो आज लहरों वाले बादल हैं, ये लहरें पतली हैं, शाम तक बादल बरस जाएगा। और सच में शाम तक बादल बरस जाता था। जब नाना आकर कहते थे पछुआ चल गई है, किसान खुश होगा, तो हमें वो समझाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी कि पछुआ क्या होती है। ये पहला सौभाग्य हर भारतीय का होता है कि वो यहाँ जन्म लेते ही उस प्रकृति का भाग बन जाता है जिस प्रकृति को हम और आप जीते हैं। और माफ़ कीजिए, हमारी पुस्तकें उस ज्ञान को नहीं जीती क्योंकि वो ज्ञान वैलिडेट करने वाले पश्चिम में बैठे हैं। हम आकाश कहते हैं, पर क्या कभी हमने सोचा ये आकाश शब्द क्या है? आका, आका संस्कृत का शब्द है जिसका मीनिंग होता है पेंटेड, रंगा हुआ। क्या उस आकाश की सूर्य उगने से पहले के रंग से लेकर सूर्य के छिपने के समय के बाद के रंगों तक एक दिन भी हमने उस आकाश की यात्रा की है क्या? और श का अर्थ है अनंत, यानी अनंत रंगों से रंगा हुआ।
और फिर हम कहते हैं पृथ्वी, पृथिव्याः पुत्रो अहम। पांच तत्व हैं और उन पांच तत्व को हम कहते हैं प्रकृति। और मुझे नौ भारतीय भाषाएं और दो विदेशी भाषाएं आती हैं। कम से कम इन ग्यारह भाषाओं का सूत्र मैं ले सकती हूँ कि जो नेचर, प्रकृति के विषय में कहा जाता है वो शब्द एक ही है, चाहे हम मनुष्य की प्रकृति की बात करें और चाहे हम बाह्य प्रकृति की बात करें। भारतीय भाषाओं में वो शब्द है प्रकृति, बाह्य प्रकृति या मनुष्य की प्रकृति। अंग्रेजी में वो शब्द है नेचर, ह्यूमन नेचर या आउटर नेचर। उर्दू में वो शब्द है कुदरत, इंसानी कुदरत या बाहर की कुदरत। कोई दो शब्द है ही नहीं। और उसका मुख्य कारण ये है कि जो पांच तत्व हैं, हम भी उन्हीं पांच तत्वों से बने हैं। हमसे वो पांच तत्व अलग नहीं है। इसलिए जब कभी शरीर में उग्रता बढ़ जाती है, कभी आपको एसिडिटी हो जाती है, तो हम ठंड की तरफ जाते हैं, ठंडा पदार्थ ले लें। बाहर भी यदि आग जलती है तो पानी डाला जाता है। ये जो पांच तत्व हैं, ये पांच तत्व हमारी परंपरा का मूल रहे हैं। और इन पांच तत्वों का किसी ने वेदों में उल्लेख किया तो इसलिए नहीं किया क्योंकि उन्हें चक्षु से ये दृष्टिगोचर होते थे, बल्कि वैज्ञानिक रूप से डिसेक्शन करके अल्टीमेटली इस सत्य पर पहुंचे कि तत्व पांच ही हैं, उनकी प्रकृति पांच ही है और वो तत्व ही एक मनुष्य को या जीव को या प्राणी को बनाते हैं। इन पांच तत्वों में यदि ऊपर नीचे कोई भाव आता है तो वो भाव आता है चित्त के कारण। आपने सुना होगा सत, चित्त और आनंद। केंद्र में चित्त है। चित्त में उथल-पुथल होती है तो सत्य और आनंद भी ऊपर नीचे होने लगते हैं। और चित्त बहुत चंचल होता है। चित्त के चंचल होने के कारण ही प्रकृति के तत्वों में भी चंचलता आती है और वो चंचलता हमें एक तरफ अनिश्चितता की तरफ ले जाती है।
बहुत गूढ़ विज्ञान है, गूढ़ता से कहा गया है। चार वेद लिखे गए, उपवेद लिखे गए, वेदांग लिखे गए, उपनिषद आए, महाभाष्य आए, महाकाव्य आए। हर बार ज्ञान एक सीढ़ी नीचे उतरा, क्योंकि मनुष्य ने अपना स्तर एक सीढ़ी नीचे किया। तो जो लोग वैदिक ज्ञान को समझ सकते थे वहाँ वेदों की भाषा में बताया गया। आज हम और आप बातचीत की भाषा में उसी वेदों की भाषा का ज्ञान समझने की कोशिश कर रहे हैं। बात वही है, वेदों ने भी यही कहा, पृथ्वीर शांति, आपः शांति, औषधयः शांति। शांति की बात कर रहे हैं। शांति क्या है? क्या युद्ध का ना होना ही शांति है या संयोजन होना शांति है? Absence of war is not peace. Peace is when there is harmony. Peace is when there is symphony. But amidst what? किसके बीच में? वो शांति चित्त में भी है और बाहर भी है, तो ही शांति है। और इसके लिए हमारे कवि दो महाकाव्य लिख गए जो निरंतर हैं, बिल्कुल काल विहीन हैं। हम जानते हैं तीन तरह का साहित्य होता है, एक तात्कालिक, एक सामयिक और एक कालजयी। ये कालजयी काव्य हैं। क्या, क्या इनका पर्पस है? बहुत बार आप जैसे बच्चे, बहुत मूर्धन्य विद्वान चर्चा करते हैं, बात करते हैं कि आपका तो कोई धर्म ग्रंथ ही नहीं है। और हम चारों तरफ देखते हैं और कहते हैं वाकई क्रिश्चियन कहते हैं हमारे पास बाइबल है, इस्लाम कहता है हमारे पास कुरान है, हम कहते हैं हमारी कोई किताब, कोई पुस्तक, कोई ग्रंथ हमारे लिए धर्म का रूप नहीं लेती। क्यों? क्योंकि वो ज्ञान ग्रंथ है। क्या फर्क है दोनों में? ज्ञान ग्रंथ पर विवेचना हो सकती है, डिस्कोर्स हो सकता है, बातचीत हो सकती है, उसकी कुछ बातों को बदलकर पुनः लिख सकते हैं, पुनरावृत्ति हो सकती है, नाट्य बन सकते हैं, आख्यान बन सकते हैं, कहानियाँ बन सकती हैं। लेकिन धर्म ग्रंथ जैसा है वैसा ही अंगीकार किया जाता है। उसके ऊपर चर्चा करना, बात करना, भाष्य करना अनुमति नहीं है। ये बात इसलिए समझनी ज़रूरी है कि ये जो यात्रा है पृथ्वी को संरक्षित रखने की, ये चर्चाओं से ही संभव है, ये डिस्कोर्स से ही संभव है। हम नवरात्रि मनाते हैं तो उस नवरात्रि को शक्ति का पर्व क्यों कहते हैं, ये समझना पड़ेगा, तभी समझ पाएंगे कि भारत की 32% की जीडीपी क्यों थी, जिसका विश्व में योगदान था। नवरात्रि में हम घड़ा लाते हैं, घड़े में छेद करते हैं, धरती की मिट्टी डालते हैं, थोड़ा पानी डालते हैं और फिर बीज बोते हैं, उसके ऊपर अखंड दीपक जलाते हैं, यानी आर्टिफिशियली हम वो टेम्परेचर क्रिएट कर रहे हैं जो बीज बोते हुए धरती के नीचे एक बीज को मिलता है। 10 दिन तक अपने घर में रखते हैं और देखते हैं हर दिन थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के कि इसका नौरता कितना बना, नौ रता, नौ रातों तक बनने वाला। और 10वें दिन हम उसको देख लेते हैं कितनी उसमें उगने की क्षमता है। 10वें दिन वो घड़ा उठाते हैं, मंदिर में दे आते हैं। जो घर में कर रहे थे वो इंडिजिनस सॉइल टेस्टिंग कर रहे थे। जब हम मंदिर पहुंचे तो वो हमारा डाटा कलेक्शन सेंटर होता है। इस गांव से आए हुए घड़ों में इतना उगा है, इसमें नहीं उगा, इसमें कम उगा, और वो रिपोर्ट राजा के पास जाती है। राजा साल में 2 बार जिसे वो नया वर्ष घोषित करता है, एक बार चैत्र में, एक बार दीपावली पर, वो नया वर्ष उत्साह में नहीं करता, वो अर्थशास्त्रीय नया वर्ष है, क्योंकि वो 2 बार अपने टैक्सेशन को रिवाइज करता है। किसके बेसिस पे? उस घड़े में बोए हुए बीज पर जो मैंने और आपने घर में बोया है। ये प्रकृति का संरक्षण है। मेरे हाथ में पैसा होता है और जब मैं कुएं के पास, नदी के पास, नहर के ऊपर से प्रसार कर रही हूँ तो सहज ही वो पैसे का सिक्का मैं उछाल के जल को अर्पण करती हूँ। मैं क्या कर रही हूँ? आप सब करते होंगे। आपकी उम्र में शायद आप इधर उधर देख के करते होंगे कि कोई देख तो नहीं रहा। मेरी दादी सिर से लगाकर फेंकती थी। एक छोटा बच्चा उत्साह में फेंकता है कि देखें कितनी दूर जाता है, पर करते सब हैं, क्योंकि कभी किसी गुरु ने आश्रम में, वन में, गुरुकुल में ये रिसर्च की कि कुछ मेटल्स में वाटर क्लीनिंग ऑब्जेक्ट्स होते हैं। सोना, चांदी, तांबा, इनमें पानी को साफ करने के गुण होते हैं। सिक्के सोने और चांदी और तांबे के बनते थे, तो जो सिक्का बनता था उतने सब सिक्कों में से एक हम जल में डालते थे, क्योंकि मेरा कर्तव्य है कि इतना पानी अगर मैं प्रयोग कर रही हूँ तो इतना पानी मैं साफ भी कर सकूं।
ये हमारा इकोलॉजिकल दायित्व है। इसे समझाना नहीं पड़ा। मैंने और आपने साइंस के फॉर्मूले नहीं पढ़े, पर मेरा विज्ञान मेरी परंपरा में इतना बिंधा हुआ है कि मुझे बिना समझे ही उस विज्ञान को जीने की आदत है। हम प्राकृतिक रूप से चलने वाले लोग हैं, इसीलिए मैंने कहा मैं इस वैज्ञानिक विषय पर बोलने के लिए अपात्र हूँ, क्योंकि मुझे कुछ नहीं आता। और भारत में जिसे कुछ नहीं आता वही विज्ञान को जीता है। हमारे दो महाकाव्य, पहला महाकाव्य रामायण, मर्यादा पुरुषोत्तम ऐसा विशेषण दिया राम को। किसकी मर्यादा? तो वो मर्यादा तीन तरह के जीवन में बताई। एक नगरी जीवन जिसमें अयोध्या थी, एक वन जीवन जिसमें संन्यासी रहते हैं, ऋषि रहते हैं, और एक राक्षसी जीवन जिसमें राक्षस रहते हैं। लेकिन इन सब में नर जीवन, वानर जीवन और दानव जीवन, ये तीन तरह की संस्कृतियां बताते हैं और बताते हैं कि मर्यादा कितनी आवश्यक है। आज भी आप लोग तो हिंदी फिल्में देखते होंगे, आज भी हिंदी फिल्मों की स्टोरी रामायण पर ही लिखी जाती है। एक हीरो होता है, एक हीरोइन होती है, एक विलन होता है। हीरो हीरो विलन को मार देता है। रामायण के अलावा कोई कथानक ही नहीं है हमारे। विलेन को मरना ही है। विलेन कौन है? जो पर्यावरण का नाश करता है। विलेन वो है जो इकोसिस्टम को हटाता है, प्रकृति के विरुद्ध जाकर कोई और कृत्य करता है, वही विलेन है। आज हमारे बीच में हम सब के अंदर विलेन उग रहा है, क्योंकि हम मर्यादाओं से दूर भाग रहे हैं। दूसरा महाकाव्य ये बताता है कि अगर धर्म के प्रति जागृत नहीं है, और धर्म जैसा मैं पहले बता चुकी, हमारा कोई धर्म ग्रंथ नहीं है, ज्ञान ग्रंथ है। उस ज्ञान से यदि हमने अपना जीवन नहीं चलाया तो वो जो हमारा एक परिणति का क्षण होगा तो युद्ध होगा, और युद्ध महाविध्वंसक होगा। पूरी महाभारत एक ही विज्ञान से शुरू होती है और उस विज्ञान का नाम है एम्ब्रियोलॉजी। सिर्फ एम्ब्रियोलॉजी से शुरू हुई है। कुंती जिस तरह से पांच पांडवों को माद्री के साथ जन्म देती है, उसे आज हम आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कहते हैं। क्लोनिंग के साथ कौरव जन्म लेते हैं। जबकि पश्चिम ने इस विज्ञान को 1915 में पहला स्वरूप दिया।
हमारे कण कण में वो विज्ञान है जिसे हम वहाँ तक समझ ही नहीं पाए। बात को कहाँ ले जाकर हमें समाप्त करना है वो भी महाभारत से मिलता है। जब हम पांच तत्वों की बात करते हैं तो हमारे बहुत सारे चरित्र उसमें आते हैं और हमारी स्त्री चरित्रों पर बहुत सारे प्रश्न खड़े होते हैं, खासकर कुंती और द्रौपदी पर जिस तरह के प्रश्न खड़े होते हैं। कुंती द्योतक है कि पांच तत्वों से जन्म कैसे हो सकता है। हम कहते हैं हम पृथ्वी पुत्र हैं, इसलिए शरीर की आवश्यकता है, क्योंकि शरीर ही पृथ्वी है, तो बॉडी चाहिए जन्म लेने के लिए। लेकिन जल से जन्म लेने के लिए क्या शरीर ही चाहिए? तो गंगा पुत्र हैं जिन्हें जल ने जन्म दिया, उनकी जन्म प्रक्रिया कुछ और होगी। द्रौपदी है जो यज्ञ सेनी है, जिसे अग्नि ने जन्म दिया, उनकी जन्म लेने की प्रक्रिया कुछ और होगी। वायु पुत्र हैं जिन्हें वायु ने जन्म दिया, हनुमान हम सबको जानते हैं। हम अलग-अलग तत्व, आकाश से नकुल और सहदेव उत्पन्न हुए। महाभारत बहुत विस्तृत एक विस्तार है विज्ञान का, हम उसे डिकोड नहीं कर पाए। और क्योंकि पश्चिम सिर्फ प्रत्यक्ष को प्रमाण मानता है, वो आगे बढ़ ही नहीं सकता, तो हमने अपने वैज्ञानिक अनुभवों को नकार दिया। और क्योंकि हम परंपराओं को नकार रहे हैं, हम परंपराओं को सामने देखकर भी स्वीकृत नहीं कर पा रहे, इसलिए आज हम इस चौराहे पे खड़े हैं कि sustainability क्या होती है। sustainability होती है घर में दीपक जलाना, sustainability होती है सूर्य को अर्घ देना, sustainability होती है सुबह उठकर धरती को प्रणाम करना। जब तक आप इनकी वैज्ञानिकताओं को झूठा साबित ना करें, असत्य साबित ना करें, तब तक कृपा करके अंधविश्वास पर भी विश्वास कीजिए, क्योंकि अंधविश्वास superstition का पर्याय नहीं है। अंधविश्वास का अर्थ है इतनी बार परीक्षित किया गया कि आप एक अंध की तरह भी विश्वास कर सकते।